हाँ जी दोस्तों, किदा मैं साइरस और आज का video है जिसमें हम बात करेंगे flaxseed के बारे में और मेरे पास है ओमेगा 3 का फिश ऑयल, इसे रिव्यू भी करेंगे। बहुत सारे लोग कहते हैं जी गर्मियों में flaxseed नहीं खाना चाहिए, फिर कितना खाना चाहिए, कब खाना चाहिए, क्या तरीका है खाने का, इसका ऑल्टरनेटिव क्या है, इससे हमें एलर्जी होती है, पिंपल्स निकलते हैं तब क्या करें, इन सब सवालों के जवाब मैं बारी बारी से आपको देने वाला हूं। जल्दी से शुरू करते हैं video. पहली बार आए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि जब भी मैं फिटनेस, ग्रूमिंग और हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं एलर्जी की। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर जी हमें एलर्जी होती है flaxseed खाने से, हमें पिंपल्स होते हैं, हम नहीं खा सकते। ठीक है, देखिए दुनिया में हमें किसी ना किसी चीज़ से एलर्जी होती है जो कि एक नॉर्मल बात है। अगर आपको एलर्जी है flaxseed खाने से तो उस कंडीशन में आपको खाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप उसकी जगह चिया सीड पे आ जाओ। चिया सीड्स थोड़े से एक्सपेंसिव ज़रूर रहते हैं, आप चिया सीड पे आ जाओ। अब खाने कितने हैं, आपको दो छोटे चम्मच ही flaxseed खाने हैं। अगर आप दोनों सीड्स खा रहे हैं तो मेक श्योर एक एक सीड्स दोनों का एक <laughs> अगर आप दोनों सीड्स खा रहे हैं तो मेक श्योर आप एक एक चम्मच ले लें, उससे ज्यादा लेने की जरूरत नहीं है। अब मान लो आप सारे सीड्स मिक्स करके खा रहे हैं, उस कंडीशन में भी केवल दो छोटे चम्मच से ज्यादा सीड्स खाने की जरूरत नहीं है। तात्पर्य यह है कि पूरे 24 घंटे में केवल दो छोटे चम्मच सीड्स ही आपको खाने हैं, उससे ज्यादा नहीं खाने। अब पता कैसे लगेगा आपको एलर्जी है? जब आप पहली बार flaxseed लेंगे तो हो सकता है आपका पेट थोड़ा सा चल जाए, आपको थोड़ा सा इंडाइजेशन हो जाए, या फिर जब इसको लोगे तो आपको थोड़े बहुत पिंपल्स निकल सकते हैं। तो अगर ऐसा होता है तो यहां पे आप flaxseed मत लो, आप चिया सीड पे आ जाओ, चिया सीड बेस्ट रहते हैं। अब ये सवालों का जवाब दिया, ऑल्टरनेटिव क्या है चिया सीड्स, मैंने इन सब सवालों के जवाब दिए। अब कई लोग पूछते हैं कि गर्मियों में flaxseed खाने चाहिए नहीं खाने चाहिए। दोस्तों इस बात को समझें, हमें एक बैलेंस रूप से डाइट चाहिए, ठीक है, हर एक न्यूट्रिएंट्स बैलेंस रूप से चाहिए। यहां पे ओमेगा 3 बहुत इंपॉर्टेंट है जो हमें flaxseed या चिया सीड में मिल जाएगा। तो आपको कटोरी भर के तो नहीं खाना ना, आपको केवल दो छोटे चम्मच ही खाने हैं। तो इस वजह से आप बिल्कुल खा सकते हैं। मैं पूरा साल खाता हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं होती। मैं कच्चे flaxseed मिक्सी में डालता हूं, स्मूदी बनाता हूं, आपने पिछला video देखा होगा मेरा, स्मूदी बनाता हूं और मैं खा लेता हूं, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं आती। लेकिन कईयों को flaxseed से प्रॉब्लम आ सकती है, तो उस कंडीशन में आप सोक कर लें रात को और फिर उस सोक किए हुए सीड्स को खाना है। कई लोग कहते हैं जी सोक किया हुआ पानी पी सकते नहीं, वो पानी नहीं पीना क्योंकि उसमें एंटी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, ठीक है, तो वो पानी फेंक दें, सोके सोक किए हुए flaxseed आप खा लें। अगर आप सोक नहीं कर सकते तो आप रोस्ट कर सकते, तवा गर्म करने पे थोड़ी देर उसमें उसको रोस्ट कर लें, रोस्ट करके भी खा सकते हैं, फिर आपको दिक्कत नहीं आएगी। अगर रोस्ट करने के बाद या सोक करने के बाद भी आपको प्रॉब्लम आ रही है, इसका मतलब आप एलर्जिक हैं, आपको चिया flaxseed नहीं खाने चाहिए, ठीक है।
आप flax, आप उसकी जगह चिया सीड ले सकते हैं। चिया सीड में कोई दिक्कत नहीं आती। चिया सीड्स को भी भिगो के लो तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं भी भिगो के लोगे तो ऐसे भी खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैंने बता दिया गर्मियों, गर्मियां हो सर्दियां हो, पूरा साल आप चिया सीड खा सकते हैं। अब सवाल लोग पूछते हैं जी कैसे खाने हैं। कई लोग कहते हैं लड्डू बना के खाने। देखिए मैं एक ही जवाब होता मेरा, जैसे मर्जी खाना आपको, ठीक है। चाहे आप सब्जी में खा लें, रोटी में खा लें, दही में डाल लें, लस्सी में डाल लें, स्मूदी में डाल लें, सब्जी में डाल लें, जैसे मर्जी खाना है। मेरा यही जवाब होता है कि जैसे मर्जी खाओ भैया, जैसे मर्जी खाओ। आइडिया है कि आपको खाना है। बार बार लोग सवाल पूछते हैं सर जी कैसे खाना है, कैसे खाना है। मुझे बड़ी इरिटेशन होती है ये सवाल को जब मैं बार बार कह रहा हूं जैसे मर्जी खाना है खाइए आप, फिर काहे की दिक्कत है आपको, है ना। ये छोटी सी बात क्यों नहीं समझ आती आपको। अब नेक्स्ट सवाल पे पहुंचते हैं। कई लोग कहते हैं जी हम flaxseed खा रहे हैं, क्या हम फिश ऑयल ले सकते हैं? मेरा जवाब होता है बिल्कुल लेना चाहिए आपको। देखिए जो वेजिटेरियन लोग होते हैं ना, इस बात को ध्यान से सुने, हमें वन थाउजेंड से टू थाउजेंड एम जी की डोजेज चाहिए होती है ओमेगा थ्री की, जो कि हमारी डाइट से पूरी नहीं हो पाती। अगर आप दो छोटे चम्मच भी लेते हैं तब भी आपको इतनी डोजेज नहीं मिल पाती। ठीक है, आप डाइट पे फोकस करते हैं तो यहाँ पे सप्लीमेंट्स भी काम आता है। तो यहाँ पे मैं रिव्यू करना चाहूंगा एनवेदा का ओमेगा थ्री फिश ऑयल। जैसे मैंने कहा हमारी बॉडी की जो नीड है वन थाउजेंड से टू थाउजेंड एम जी तक रिक्वायरमेंट है बॉडी की, डिपेंड करता है हमारी फिजिकल एक्टिविटी कितनी अच्छी है। अगर आपकी डिसेंट फिजिकल एक्टिविटी है तो दैट अगर आप मान लो एक घंटा वॉक करते हैं या वर्कआउट करते हैं तो वन थाउजेंड एम जी काफ़ी है। अगर आपकी फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, आप बहुत ज़्यादा गेम्स खेलते हैं, चार पाँच घंटे आपकी फिजिकल एक्टिविटी है, तो आप टू थाउजेंड एम जी तक जा सकते हैं। तो यहाँ पे एनवेदा का ओमेगा थ्री मैं हमेशा से यूज़ कर रहा हूँ, हमेशा इसी का वीडियो बनाता हूँ, आपको याद होगा। इसकी सबसे बड़ी खासियत क्या है, प्राइस वाइज बहुत अफोर्डेबल है, बिल्कुल भी महंगा नहीं है। दूसरा, साठ कैप्सूल हैं इसमें टोटल, आपके दो महीने निकल जाएंगे। अब इस बात को समझो, लोग अक्सर पूछते हैं कितनी टैबलेट खानी है सर जी फिश ऑयल की। देखिए हर ब्रांड की अलग अलग डोजेज होती है। एनवेदा की खासियत क्या है कि इसकी डोजेज है केवल एक कैप्सूल। जी हाँ, अगर आप इसका एक कैप्सूल खाएंगे आपको वन थाउजेंड एम जी डोजेज मिल जाएगी, बाकी की आप डाइट से ले सकते हैं जो थोड़ी बहुत मिलेगी। क्योंकि कई बार क्या होता है दोस्तों, मार्केट में ऐसे ऐसे ब्रांड्स आते हैं जो डोजेज तीन कैप्सूल रख देते हैं, इसमें होंगे तीस कैप्सूल और वो डोजेज तीन कैप्सूल रखेंगे और डोजेज तीन कैप्सूल की रखेंगे, जिससे कि दस दिन भी नहीं निकल, दस दिन मुश्किल से निकलते हैं। तो यहाँ पे क्या है, साठ कैप्सूल हैं, हर रोज आपको केवल एक कैप्सूल लेना है, आपके दो, दो महीने आराम से निकल जाएंगे। अगर मैं इसको क्रिटिकली एनालाइज करूं दोस्तों, इसमें ऐसी कोई चीज नहीं डालेगी जो हार्मफुल हो, कोई ऐसा मेटल नहीं डाला गया इसमें, इसमें कोई भी प्रिजर्वेटिव्स, कलर्स, एडिटिव्स नहीं डाले गए, कोई भी केमिकल ऐसा नहीं डाला गया जो इसे हार्मफुल बनाए। तो एनवेदा जो है एक ट्रस्टेड ब्रांड है, मैं इसको काफी महीनों से यूज कर रहा हूं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप जरूर खरीदें और मुझे जरूर बताएं इसका परफॉर्मेंस आपको कैसा लगा।
और और खासियत क्या है दोस्तों, कई बार क्या होता है ना, हमें ओमेगा थ्री खाने के बाद थोड़ा सा फिश बर्प भी आने लगते हैं, जो इसमें ऐसा नहीं होता। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ज़रूर खरीदें, मुझे ज़रूर बताया करें आपको इसका परफॉर्मेंस कैसे लगा। तो मैंने ओमेगा थ्री की ओवरऑल बात करी है, आपको flaxseed भी लेना है और फिश ऑयल भी लेना है, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं कुछ लिंक्स डाल दूंगा, अगर आप अभी लॉकडाउन में I know के चिया सीड या flax seed अवेलेबल अगर नहीं है तो आप Amazon से भी खरीद सकते हो, इसका लिंक भी मैं डाल दूंगा, आप Amazon से बिल्कुल खरीद सकते हो, अफोर्डेबल है, बिल्कुल भी महंगा नहीं है। और कोई भी व्यक्ति अगर मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहता है, इंस्टाग्राम पे आ जाओ, फ्राइडे को रात को आठ बजे मैं लाइव आता हूं और संडे को यूट्यूब पे मैं लाइव आता हूं, हम आमने सामने बात कर सकते हैं। कोई भी शख्स अगर मुझे सपोर्ट करना चाहता है तो मेरा मेंबर बन सकता है, मेरा ज्वाइन का बटन है, आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं, मेंबर बन सकते हैं। व्लॉगिंग चैनल है मेरा साइरस वीरा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक है, ज़रूर क्लिक करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आप अपने किसी टॉपिक पे video चाहते हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बता दें और मैं ज़रूर बता दूंगा। बाकी अगर कोई भी क्वेरी होती है, क्वेश्चंस होता है, तो मेक श्योर video में कमेंट ज़रूर करा करें। और मेरे 42% ऐसे लोग हैं जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब ही नहीं किया, video देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ऐसा मत करा करो दोस्तों, इतनी मेहनत से video बनाते हैं, प्लीज़ आप चैनल ज़रूर सब्सक्राइब किया करो, ठीक है। जब सब्सक्राइब करते हैं तो मज़ा आता है, मोटिवेशन मिलती है, काम करने की प्रेरणा मिलती है। So thank you so much for watching this video. I hope मैंने flaxseed से रिलेटेड आपको सारे सवालों के जवाब दे दिए हैं। कोई सवाल रह गया है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Keep growing, spread the love.